देश के सबसे बड़े सूबे उत्तर प्रदेश में इन दिनों स्वास्थ्य और लोक निर्माण विभाग यानी पीडब्ल्यूडी में हुए तबादले को लेकर हंगामा मचा हुआ है। तबादले में बड़े स्तर पर धांधली हुई है और इस कारण से हंगामा इतना बरपा है कि अब मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद इन सारे धांधलियों के बारे में जानकारी ले रहे हैं। बात इंजीनियरों और डॉक्टरों के ट्रांसफर में अफसरों की मनमानी की हो या पशुपालन विभाग में हुए घोटाले की हो, इसके बाद योगी आदित्यनाथ की छवि पर भी सवाल उठने लगे हैं। अपनी सरकार की छवि को फिर से ईमानदार साबित करने और भ्रष्टाचार के खिलाफ जीरो टॉलरेंस का रुख अपनाने के लिए इस धांधली में लिप्त अफसरों को नाथने की तैयारी चल रही है। योगी सरकार बड़े स्तर पर इन सबों पर कार्रवाई करने की तैयारी कर रही है। क्या है पूरा मामला, हम आपको विस्तार से बताएंगे। नमस्कार, मेरा नाम परितोष शाही है और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश में इन दिनों स्वास्थ्य और लोक निर्माण विभाग में हुए तबादले को लेकर हंगामा बरपा हुआ है। तबादले में इस तरह से धांधली हुई है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद इसकी सारी जानकारी ले रहे हैं और सभी फाइलों को देख रहे हैं। इंजीनियरों और डॉक्टरों के ट्रांसफर में अफसरों की मनमानी के बाद योगी सरकार की छवि पर सवाल उठना तो लाजमी है। बेअंदाज नौकरशाहों द्वारा सरकार की नीति को ताक पर रखते हुए किए गए तबादलों की गड़बड़ी सूबे में चर्चा का केंद्र बनी हुई है। यही नहीं, पशुपालन विभाग में हुए घोटाले को लेकर योगी सरकार समूचे विपक्ष के निशाने पर आ गई है। स्वास्थ्य विभाग में बीते 30 जून को हुए तबादलों को लेकर उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने नाराजगी जताते हुए ट्रांसफर नीति का पालन न होने का बात उन्होंने कही थी। इसके बाद से ही यह मुद्दा विपक्षों के विपक्ष के बड़े नेताओं ने बड़े स्तर पर उठाया और कहा था कि प्रदेश में अफसरशाही के आगे नेताओं का कुछ नहीं चल रहा है और यह सब योगी आदित्यनाथ के निर्देश पर किया जा रहा है। पीडब्ल्यूडी विभाग में हुई गड़बड़ियों के बारे में अगर आपको बताएं तो इस विभाग के अफसरों ने तबादला नीति का अनदेखा करते हुए तीन साल पहले जो आदमी मर गया था, जिसका नाम घन जूनियर इंजीनियर घनश्याम दास था, उसका तबादला झांसी कर दिया था। ऐसे ही एक शख्स राजकुमार का तबादला इटावा से ललितपुर कर दिया था, लेकिन बाद में पता यह चला कि राजकुमार नाम का कोई आदमी इस विभाग में है ही नहीं। यही नहीं, एक दो साल में रिटायर होने वाले कई कर्मचारियों का तबादला जानबूझकर बहुत बहुत दूर कर दिया गया था। इसके बाद से ही इस विभाग में गड़बड़ियों का अंदेशा सबको होने लगा था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तबादलों में हुई गड़बड़ी और पशुपालन विभाग में हुए घोटालों पर कड़ा रुख अपनाते हुए सीनियर अफसरों की एक कमेटी बनाकर पूरे मामलों की रिपोर्ट तैयार करने के बाद दो दिनों में इस रिपोर्ट को मुख्यमंत्री ऑफिस में सौंपने का निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री के इस फैसले के बाद यह कहा जा सकता है कि जल्द ही स्वास्थ्य, लोक निर्माण और पशुपालन विभाग के आला अफसरों के खिलाफ सरकार कड़ा एक्शन लेते हुए उन्हें महत्व महत्वहीन पदों पर भेज देगी, जहां उनका कोई महत्व ही नहीं रह जाएगा। योगी सरकार के इस निर्णय से यह कहा जा सकता है कि जो भी अफसर इस धांधली में शामिल होंगे उन्हें नाथने की तैयारी पूरी तरीके से की जा चुकी है। उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक ने स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अमित मोहन की अगुवाई में हुए तबादलों पर नाराजगी जताते हुए एक पत्र लिखा था। इस पत्र में ब्रिजेश पाठक ने तबादलों में तमाम तरह की गड़बड़ियां सामने आने की बात कही थी और इस पर जो मुख्य सचिव अमित मोहन थे उनसे स्पष्टीकरण भी मांगा था, लेकिन अमित मोहन ने डिप्टी सीएम के पत्र का अनदेखा किया और उस पर कोई जवाब उन्होंने नहीं दिया, जिसके चलते देखते ही देखते यह प्रकरण तूल पकड़ता गया। ऐसे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने स्वास्थ्य विभाग के तबादलों को लेकर रिपोर्ट तलब की और पूरे प्रकरण को समझने के बाद उन्होंने मुख्य सचिव डीएस मिश्रा की अध्यक्षता में एक कमेटी बना दी। इस कमेटी में अपर मुख्य सचिव अवनीश अवस्थी और संजय भूस रेड्डी को रखा गया है। यह कमेटी दो दिन में योगी सरकार को रिपोर्ट सौंपेगी। पीडब्ल्यूडी विभाग की जांच के लिए एपीसी कमेटी का गठन किया गया है। इस कमेटी में तीन आईएएस शामिल हैं। कृषि उत्पादन आयुक्त मनोज सिंह, अपर मुख्य सचिव आयुक्त संजय भूस रेड्डी और अपर मुख्य सचिव देवेश चतुर्वेदी इसकी जांच करेंगे। और पशुपालन विभाग के घोटाले के लिए एसीएस कमेटी का गठन किया गया है। सीएम योगी के निर्देश पर पशुपालन विभाग के मंत्री धर्मपाल सिंह ने करीब 50 करोड़ के घोटाले की जांच अपर मुख्य सचिव को सौंपी है। आरोप है कि विभाग के आला अधिकारियों ने दवा और उपकरणों की खरीद दोगुने दाम पर की थी। तीनों विभागों के रिपोर्ट मिलते ही दोषी नौकरशाहों पर योगी सरकार क्या कार्रवाई करती है यह तो वक्त बताएगा, लेकिन एक बात तो तय है कि इन नौकरशाहों के कारण योगी सरकार की छवि काफी धूमिल हुई है। इन आरोपों पर आगे क्या अपडेट आता है हम आपको बताएंगे। कैमरे के पीछे हमारे सहयोगी हैं विशाल। बहुत बहुत धन्यवाद।